श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दर्शकों, कैसे हूँ? आशा करते हैं कि आप सब स्वस्थ एवं सुरक्षित होंगे। दर्शकों, आज 30 मई साथ ही तिथि मंगलवार, ज्येष्ठ माह का मंगलवार पड़ रहा है। ऐसे में आज मंगलवार की शाम केवल एक सिक्का पीपल की जड़ में रखा आना आपको दुनिया सलाम करेगी। नमस्कार दर्शकों, आप सभी का स्वागत है एक बार पुनः। दोस्तों, आज हम आप लोगों को मंगलवार का एक दिव्य और रोचक उपाय पूज्य गुरुदेव की इस महापुराण कथा से बताया हुआ बताने जा रहे हैं। दोस्तों, मंगलवार के इस उपाय को करने से आपके जीवन के तमाम कष्ट हमेशा के लिए दूर हो जाएंगे। मंगलवार के इस उपाय को करने से आपका मंगल मजबूत होगा और हर कार्य आपका मंगल ही होगा, हर कार्य में आप लोगों को सफलता प्राप्त होगी। ऐसे में प्रिय दर्शकों, प्रिय दर्शकों, प्रिय श्रोताओं, प्रिय बंधुओं, ये जो उपाय है ये वास्तव में बड़ा ही कारगरी है और कर्ज मुक्ति के लिए भी ये वास्तव में बड़ा ही कारगरी उपाय है। तो इस उपाय को आप लोगों को मंगलवार के दिन करना है। चाहिए तो इस मंगलवार को इस उपाय को आप शनिवार को भी कर सकते हैं। शनिवार और मंगलवार दोनों ही वारों को आप इस उपाय को कर सकते हैं। तो किस प्रकार से और किस तरह से इस छोटे से अचूक उपाय को करना है, संपूर्ण जानकारी इस वीडियो के माध्यम से, इस चैनल के माध्यम से आप सभी दर्शकों को बताने वाले हैं। तो अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। साथ ही हो सके तो अपने मित्र बंधु तक अवश्य शेयर कर दीजिएगा ताकि उन्हें भी इस उपाय का लाभ प्राप्त हो सके। और हो सके तो कमेंट बॉक्स में श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, जय बजरंगबली, जय बालाजी अवश्य लिखिएगा ताकि आपकी सभी मनोकामना पूर्ण हो सके, जीवन की तमाम कष्टों से, तमाम बाधाओं से छुटकारा प्राप्त हो सके। तो दर्शकों, किस प्रकार से इस उपाय को करना है आइए जानते हैं। दोस्तों, आज मंगलवार का दिन है। ऐसे में कहा जाता है कि मंगलवार का दिन हनुमान जी को समर्पित होता है। साथ ही मंगलवार के दिन पीपल के वृक्ष का भी काफ़ी विशेष महत्व होता है। और ये कहा जाता है कि मंगलवार और शनिवार पीपल के पेड़ का बहुत ही काफ़ी महत्व माना जाता है। ऐसे में दोस्तों, आज मंगलवार की शाम आप लोगों को इस उपाय को करना है। आपका ज़्यादा समय बर्बाद ना करते हुए जानते हैं उपाय को। आज मंगलवार की शाम दोस्तों, आपको आज दिन में ही आपको एक पीपल का पत्ता तोड़कर अपने घर लेकर आना है। पीपल के पत्ते में छेद बिल्कुल भी नहीं होने चाहिए, बिना छेद का आपको पीपल का पत्ता लाना है। उसके बाद में पीपल के पत्ते को आप लोगों को शुद्ध जल से धो लेना है, उसे फिर बाद में सुखाना है। सुखाने के बाद में आप लोगों को आपके घर में अगर लाल कुमकुम हो तो थोड़ा कुमकुम आप लोगों को पानी से भिगोना है और फिर उस कुमकुम से आप लोगों को उस पीपल के पत्ते पर एक स्वास्तिक बना देना है। स्वास्तिक बनाने के बाद में आप लोगों को एक सिक्का लेना है, आपकी इच्छा अनुसार दो का, पाँच का, दस का, जो भी आपके पास हो उस सिक्के को आपको लेना है। सिक्के को लेने से पहले आप सिक्कों को ले लीजिए। उसके बाद में आपको उस सिक्के को अपने सीधे हाथ में हथेली में रखना है, आपके भाग्य वाली रेखा के बीचों बीच ऊपर रखना है। और उसके बाद में आप लोगों को आपकी जो भी मनोकामना है, जो भी आपके जीवन में कष्ट आ रहे हैं उनके बारे में बोलना है। और फिर उस सिक्के को आप लोगों को स्वास्तिक के बीचों बीच रख देना है। और उसके बाद में पीपल के वृक्ष की जड़ में, यानी कि प्रदोष के समय पीपल के वृक्ष की जड़ में आपको उस पीपल के पत्ते को सिक्के समेत रख कर आना है। दोस्तों, इस कार्य को करने से जीवन की तमाम बाधाएं, तमाम कष्ट दूर हो जाते हैं, आर्थिक समस्या दूर होती है, कर्ज भी दूर होता है। तो ऐसे में इस उपाय को आप लोग कर कर देखिएगा, अब तक सभी को लाभ प्राप्त हुआ है तो आपको भी होगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिएगा। धन्यवाद जी, नमस्कार।